अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English literature पर वेलकम कहती हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं that is The Chess Players, जिसको लिखने वाले हैं Munshi Premchand. Munshi Premchand कौन थे, कहाँ से बिलोंग करते थे, इनका राइटिंग स्टाइल कैसा था, इनके इम्पोर्टेंट वर्क्स कौन से हैं, इम्पोर्टेंट थीम्स कौन से हैं, इन सबको हम लोग एक सेपरेट लेक्चर के अंदर कवर कर चुके हुए हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैं आपको रिकमेंड करती हूँ कि The Chess Players सुनने से पहले आप इनके राइटर का जो लिंक है उसके ऊपर क्लिक करके उस लेक्चर को सुन लें, ताकि आपको जो स्टोरी का राइटर हैं उनके जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, वो सब क्लियर हो। ठीक है, तो जो हमारा रिस्पेक्टिव लेक्चर है उसके अंदर मैं Munshi Premchand जी की बात नहीं करूंगी, क्योंकि आपको सेपरेटली जो लिंक मैंने प्रोवाइड किया है उसमें उनकी डिटेल मिल जाएगी। तो मैं इसमें बात करने वाली हूँ The Chess Players के बारे में। अब The Chess Players title पर फोकस करें, टाइटल के टू पार्ट्स हैं, वन है chess, other one is players. Chess क्या होता है, आप स्क्रीन पे देखें, आपको एक पिक्चर नज़र आ रही होगी, दो आदमी बैठे हैं, यानी कि प्लेयर्स हैं, खिलाड़ी हैं, खेलने वाले। इनके आगे एक बोर्ड पड़ी है वाइट एंड ब्लैक कलर की, जिसके ऊपर वाइट एंड ब्लैक ही टोकन्स पड़े हुए हैं, यानी कि जो गीटियां होती हैं वो पड़ी हुई हैं। तो ये जो गेम है ना, ये जो बोर्ड है, इस गेम को हम लोग चेस कहते हैं। और चेस में क्या होता है, लिटरेचर के अंदर चेस सिंबलाइज करती है वॉर को, बैटल्स ऑफ विट को, और कोई भी सिमिलर इवेंट्स, यानी कि कोई भी जंग होना उसको सिंबलाइज करती है चेस। और ये जो चेस है ना, ये बेसिकली वेस्टर्न वर्ल्ड का गेम है जो कि पॉपुलर है इस टाइम पीरियड पे। कहाँ पे? इंडिया में, जो रिस्पेक्टिव टाइम पीरियड हम लोगों को दिखाया गया स्टोरी के अंदर। प्लेयर्स क्या होते हैं? खिलाड़ी, खेलने वाले। तो जैसे कि मैंने बताया, चेस सिंबलाइज कर रहा है वॉर को, बैटल्स को, ठीक है। तो Chess Players यानी कि वो खिलाड़ी जो कि जंगों के साथ खेलते हैं, ठीक है, यानी सेल्फ सेंटर्ड हो चुके हुए हैं, अलूफ हो चुके हुए हैं, लोगों से कट ऑफ हो चुके हुए हैं। और ये प्लेयर्स वो प्लेयर्स हैं जो थ्रू एंड थ्रू चेस खेलते रहते हैं, जंग करते हैं, लेकिन हथियारों से नहीं, दिमागों से, अपने माइंड से। और ये ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि जो वहाँ पे किंग है उसके अंडर आते हैं, ठीक है, किंग के जो रॉयल्टीज है ना उनके अंडर आते हैं, किंग के बहुत क्लोज पर्सन में से, और ये पर्सन है दोनों के दोनों प्लेयर्स जो हम स्टोरी में देखने वाले हैं। लेकिन ये क्या हो चुके हुए हैं, डिटैच्ड हो चुके हुए हैं वर्ल्ड के साथ, इंडिया के साथ। इंडिया में जो सूरत हाल चल रही है, अपहीवल्स चल रहे हैं, उनसे डिटैच्ड हो चुके हैं, उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहे।
ठीक है, इनका सिर्फ और सिर्फ एक ही सेंटर है, एक ही एरिया ऑफ कंसर्न है, दैट इज प्लेइंग चेस। बस वेले बैठो और चेस खेल लो, यही इनका काम था। और इसलिए जो हमारा द चेस प्लेयर टाइटल है ना, वो सिंबलाइज कर रहा है सेल्फ सेंटर्डनेस को, कि लोग जो हैं वो सेल्फ सेंटर्ड हो चुके हुए हैं, उनकी डिटैचमेंट हो चुकी हुई है अपनी कंट्री के साथ, फर्दर वो अटैच नहीं रहे, वो कॉवर्ड हो चुके हुए हैं। और जो इसके अलावा इंडिया की जो रूलिंग क्लास है उनको जस्ट लग्जरियस लाइफ गुजारने का पता है, ठीक है, लाइफ के अंदर क्या स्ट्रगल्स हैं, क्या हार्डशिप्स हैं, वो सब कुछ नहीं पता। और यही कुछ स्टोरी के अंदर हाईलाइट किया जाएगा। और मैंने आपको बताया कि चेस गेम है वेस्टर्न वर्ल्ड का, जो कि पॉपुलर है इंडिया के अंदर, ठीक है। और हम देखेंगे चेस पॉपुलर हो चुका हुआ है इंडिया के अंदर, इंडिया में हर कोई चेस की तरफ जाना पसंद कर रहा है। इट मीन्स कि यहाँ पे वेस्टर्न कल्चर आने वाला है। Means to say that chess जो है वो फोरशैडो कर रहा है यहाँ पे टाइटल कॉलोनियलिज्म को भी, क्योंकि हम देखेंगे कि इसके अंदर एक कैप्टन वेस्टन है, ठीक है, जो कि ब्रिटिश से बिलोंग करते हैं, कैप्टन वेस्टन, और लॉर्ड डलहौसी है। ये दोनों जो है ना ये बिग प्लेयर हैं। और यहाँ पे चेस क्या दिखाई जाएगी, मैं सिंबॉलिकली बात कर रही हूँ कि एक तरफ हम दो करेक्टर देखते हैं, वो दो करेक्टर चेस खेल रहे हैं in reality. On the other hand हम दो करेक्टर और देखते हैं, लॉर्ड डलहौसी का, कैप्टन वेटसन का, वो भी चेस खेल रहे हैं, लेकिन चेस उनके लिए क्या है, बैटल है, वॉर है, और वो जंग लड़ रहे हैं, वो वॉर कर रहे हैं किस चीज़ की, इंडिया को, लखनऊ को ऑक्यूपाई करने की। क्लियर? तो अब जो लॉर्ड डलहौसी है ना, वो भेजेंगे अपने जनरल ऑट्रम को, ठीक है। जनरल ऑट्रम जाएगा और जाके जो अवाद नाम की प्लेस है, अवाद क्या है, वो जगह जहाँ पे हमारा रिस्पेक्टिव किंग यानी कि नवाब साहब रह रहे हैं, जिनका नाम है वाजिद अली शाह, वो रह रहे हैं, वहाँ पे जाके वो उस अवाद को ऑक्यूपाई कर लेंगे। क्लियर? तो ये है हमारे टाइटल के पीछे छुपी हुई कहानी कि हम देख रहे हैं चेस का मतलब क्या है। चेस यहाँ पे एक तो सिंपल जो गेम होती है वो हो गई, दूसरी गेम यहाँ पे दिखाई गई है कि ये वेस्टर्न से बिलोंग करती है, वेस्ट से बिलोंग करती है, उनके कल्चर से बिलोंग करती है, उनके कल्चर की एंट्रेंस इन इंडियन कल्चर, ठीक है, दूसरा पॉइंट। एंड तीसरा पॉइंट, उनके गेम का आना मीन्स उनका ही आना, means entrance of British power in the Indian culture. British resident जो है वो लखनऊ में आएंगे, ठीक है, इसको भी सिंबलाइज करी, यानी कि ये टाइटल जो है ये कॉलोनियलिज्म को सिंबलाइज कर रहा है। और जो यहाँ पे प्लेयर्स हैं, प्लेयर्स तो जो इंडियन है वो खुद ही एक दूसरे की जान ले लेंगे इस गेम के पीछे, हम देखेंगे स्टोरी में। ऑन द अदर हैंड यहाँ पे बिगर प्लेयर्स दिखाए गए हैं, लॉर्ड डलहौसी जिनका मैंने आपके आपके सामने नाम लिया था, और वेटसन, ठीक है, इनका ये दोनों बिगेस्ट प्लेयर दिखाए गए जो इन रियलिटी में क्या करते हैं जी, जो हमारे पास लखनऊ का किंग है उसको उठा देते हैं, गिरा देते हैं, मार देते हैं, यानी कि उसको प्रिजन कर लेते हैं, मारते नहीं, प्रिजन अपना कैदी बना लेते हैं। और चेस के गेम के अंदर भी एंड पे एक ही किंग बचता होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा किंग बचेगा? हमारे पास ब्रिटिश का किंग बच रहा है। ये है जी chess players. Means self centredness और कॉवर्डनेस की वजह से इंडिया जो है वो अपनी किंगशिप खो बैठता है और वो किंगशिप चले जाती है फिर ब्रिटिशर्स के हाथों में, ठीक है। टाइटल सिग्निफिकेंस क्लियर। अब स्टोरी देखते हैं। स्टोरी दिखाई गई है जी वाजिद अली शाह के टाइम पीरियड की। बहुत टाइम पहले इंडिया के अंदर मुगलिया सल्तनत में एक रूलर थे, एक किंग थे जिनका नाम था नवाब वाजिद अली शाह। और ये रूलर थे बेसिकली लखनऊ के अंदर। लखनऊ में जो लोग थे वो different kinds of luxuries activities के अंदर इंडल्ज हो चुके हुए थे, मुलव्विस हो चुके हुए थे। उनमें से कुछ कुक फाइट किया करते थे, कुछ काइट फ्लाइंग किया करते थे, कुछ जो है वो डांसेस एंड सॉन्ग्स वगैरह को एंजॉय किया करते थे, कुछ स्मोकिंग और गैम्बलिंग के अंदर इंडल्ज थे और कुछ बैठे रहते थे, कुछ भी नहीं किया करते थे। कोई भी एक दूसरे को बॉदर नहीं कर रहा था, ठीक है। और कोई भी जो टाउन के अफेयर्स थे उनके बारे में भी परेशानी नहीं ले रहा था। टाउन में क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है, क्या हो चुका है, किसी को कोई कंसर्न नहीं था। इवन के वाजिद अली शाह जो कि उस टाइम पे रूलर थे अवाध के, अवाध लखनऊ में प्लेस थी, ठीक है, उस जगह के जो रूलर थे उनको भी कंसर्न नहीं था सोसाइटी में क्या हो रहा है, टाउन के अंदर क्या हो रहा है। और कुक फाइट, काइट फ्लाइंग के साथ साथ उस टाइम पे जो चेस थी बहुत ज़्यादा डोमिनेंट हो चुकी हुई थी, बहुत पॉपुलर गेम बन रही थी डे बाय डे। और इस चेस के थ्रू फायरेस्ट बैटल्स की जाती थी, मतलब इस गेम ऑफ चेस के अंदर बहुत बड़ी बड़ी जंगें लड़ी जाती थी। और ये कहा जाता था कि जो चेस है ये लोगों के दिमाग को तेज़ कर देती है। तो अब हमारे पास जी स्टोरी में दो जगीरदार हैं। जगीरदार कहते हैं लैंडलॉर्ड्स, एक है मिर्ज़ा साजिद अली, दूसरा है मीर रोशन अली। ये भी इस चेस के बहुत बड़े दीवाने थे। हर time they love to play chess, ठीक है, वो अपने वो चेस को खेलना बहुत पसंद करते थे और हर टाइम ये अपना जो टाइम है अपना हर वक्त चेस बोर्ड के साथ गुजारा करते थे और कोई काम नहीं किया करते थे। घर भी बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा था। अब वो दो लोग यानी कि मिर्ज़ा साजिद अली, मिर्ज़ा रोशन अली, जो हर टाइम चेस खेल रहे हैं और घर भी ठीक ठाक चल रहा है, तो कैसे घर ठीक ठाक चल रहा है? इसी वजह से, क्योंकि ये जगीरदार थे, ये लैंडलॉर्ड्स थे, अपर क्लास से बिलोंग करते थे। इनके जो इन, इन्होंने इनके जो पेरेंट्स थे, ग्रैंड पेरेंट्स थे, वो जो प्रॉपर्टीज़ छोड़ के गए थे, उन्होंने वो सारी की सारी प्रॉपर्टीज़ इनहेरिट की हुई थी, यानी कि इनको सारी जायदाद विरासत में मिली थी। तो इनको तो कोई फ़िक्र ही नहीं थी कि इन्होंने क्या करना है क्या नहीं करना और ये क्या करते, क्योंकि इनको कमाने की कोई फ़िक्र नहीं थी। इसलिए रोज़ सुबह अपने नाश्ता करने के बाद फ़ौरन से चेस क्लॉथ बचा कर चेस खेलने बैठ जाते। और चेस खेलते खेलते ऐसा होता है कि दोपहर के खाने का वक्त भी हो जाता और इनको होश ना होती, इनको बार बार याद दिलाया जाता कि खाना तैयार हो चुका हुआ है, घरों के अंदर खाना खाने के लिए आ जाओ। और हमेशा ये यही जवाब देते कि ये लोग खाना खाने के लिए आ रहे हैं, लेकिन ये तब भी बैठे चेस ही खेलते रहते। अब मिर्ज़ा साजिद अली जो है, उनके घर के अंदर कोई भी बड़ा नहीं था, वो खुद बड़े थे अपने घर के अंदर, तो इसीलिए इनको कोई रोक टोक करने वाला नहीं था सिवाय इनकी बीवी के। लेकिन क्योंकि घर में कोई बड़ा नहीं था, इसी वजह से इन्होंने अपने लिविंग रूम को सेंटर बना लिया ऑफ चेस वॉर्स। ठीक है, ये अपने लिविंग रूम के अंदर बैठ के मीर रोशन अली साहब के साथ अली साहब के साथ चेस खेला करते। और जो लोग थे वो कहा करते कि ये जो चेस है ये एक इल ओमेंड गेम है, ये फैमिलियों को तबाह करके रख देती है। मिर्ज़ा की बीवी को भी बड़ा गुस्सा आता मिर्ज़ा के ऊपर, और वो अपने हस्बैंड को इस बात पे डांटती रहती कि तुम क्या रोज़ ये चेस खेलने बैठ जाते हो, ये चेस अच्छी गेम नहीं होती, इस चेस को यहाँ यहाँ पे ना खेला करो। लेकिन बहरहाल कोई फ़र्क नहीं पड़ता था मिर्ज़ा को, बीवी सो जाती, चेस खेलने बैठ जाता। और उसके बाद जब बीवी रात को दोबारा सोई हुई होती तब वापस आता। मिर्ज़ा की बीवी का नाम खुर्शीद था, वो बड़ा इरिटेटेड फील करती थी। एक दिन इनके सर में दर्द शुरू हो गया और इन्होंने मिर्ज़ा साहब को लेने के लिए भेजा, क्योंकि मिर्ज़ा साहब उस टाइम पे चेस खेल रहे थे मीर साहब के साथ। मीर साहब ने कहा चले जाओ, तुम्हारी बीवी के सर में दर्द हो रहा है। मिर्ज़ा साहब कहते कि तुम क्या चाहते हो मैं यहाँ से चला जाऊँ और मैं गेम हार जाऊँ? मैं अभी नहीं यहाँ से जाऊँगा, मैं तुम्हें गेम में हरा कर जाऊँगा। बहरहाल बड़ी बहस के बाद मिर्ज़ा साहब चले गए अपनी बीवी को देखने, जिनके सर में दर्द था। और जब वो वापस आए उन्होंने सारा इल्ज़ाम अपने दोस्त के ऊपर लगा दिया कि दोस्त जो मुझे गेम से उठने नहीं दे रहा था। अब मिर्ज़ा की बीवी खुर्शीद को बड़ा गुस्सा आता है, वो कहती है मैं मीर को यहाँ से निकाल दूंगी, और वो गुस्से में जाती है सारे जितने भी लोग वहाँ पर चेस खेल रहे होते हैं उनको फेंकने के लिए, उनको घर से बाहर निकालने के लिए। लेकिन जब वो गुस्से में जा रही होती है मीर साहब के पास, तो वहाँ से मीर साहब पहले ही गायब हो चुके होते हैं। और मिर्ज़ा की बीवी कहती है मिर्ज़ा को कि if you had shown such devotion to God you would have become a prophet, कि अगर तुम इतनी डिवोशन, जितनी डिवोशन तुमने चेस को दिखाई है गॉड के साथ की होती तो तुम एक पैगंबर बन चुके होते, एक प्रॉफिट बन चुके हुए होते। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो मिर्ज़ा साहब है और साजिद, ठीक है, और मीर रोशन अली साहब है, ये दोनों इतना ज़्यादा जुड़ चुके हुए हैं चेस के साथ कि इनको अपनी फैमिलीज़ की भी फ़िक्र नहीं है कि इसकी बीवी के सर में दर्द है, इवन कि अपनी बीवी को टाइम तक नहीं देता। अब जब ये बीवी को टाइम नहीं देता, बीवी की जो डिज़ायर्स थी वो पूरा नहीं करता, तो बीवी का भी एक इलीगल रिलेशनशिप शुरू हो जाता है अपने नेफ्यू के साथ। किसकी बीवी का? मीर की बीवी का। मीर की बीवी का नाम है नफीसा। नफीसा बहुत ज़्यादा इरिटेशन फीस कर, फे, फील करती है इसकी गेम की वजह से, और वो इस इरिटेशन की बेस पे अपने यंग नेफ्यू के साथ अपना लव अफेयर शुरू कर लेती है। अब जब मीर को पता लगता है कि इसकी वाइफ का चक्कर चल रहा है, वो कुछ भी नहीं कहता, उसको फ़र्क भी नहीं पड़ता, इग्नोर करता है अपनी वाइफ को। तो यहाँ पे ये दिखाया गया है, सेल्फ सेंटर्डनेस दिखाई गई हुई है। ऑन द अदर हैंड जो पॉलिटिकल कंडीशन है उस टाइम पीरियड की बहुत वर्स चल रही है। बादशाह, बादशाह को भी सिर्फ और सिर्फ सजने संवरने, डांस देखने, पोइट्री करने, इन सब का शौक है। बादशाह खुद एक पोइट है, उसको लिटरेचर पढ़ने का शौक है, ठीक है, और वो एक कंपोजर भी है, एक सिंगर भी है, एक डांसर भी है। लेकिन जो उसकी मेन ड्यूटी थी वो थी रूलरशिप। उसको रूलिंग करने का शौक नहीं था, बस उसको एक सर के ऊपर ताज पहनने का शौक था। वो उस ताज की वजह से शोखियाँ भी मारा करता था और उसने वो ताज ब्रिटिशर्स को भी दिखाया था, ठीक है, ताकि उसको अप्रिसिएशन मिले। मतलब इन शॉर्ट ये कि बादशाह का भी पॉलिटिक्स के साथ कोई कंसर्न नहीं था। और ये दोनों जो जगीरदार थे, मिर्ज़ा साजिद अली, मीर रोशन अली, ये दोनों बादशाह के लेफ्ट एंड राइट हैंड थे। देखें, ये भी बादशाह के पास नहीं है, ये भी बैठे हैं यहाँ पे चेस खेल रहे हैं, तो बादशाह को इससे भी कोई कंसर्न नहीं है। तो इन शॉर्ट जो पॉलिटिकल कंडीशन थी इंडिया की, लखनऊ की, वो वर्स हो गई थी। वहाँ पे जो पुअर थे उनको एक्सप्लॉइट किया जा रहा था, मार्जिनलाइज किया जा रहा था। ये ठीक है, मतलब थ्रू एंड थ्रू स्टोरी में यही दिखाया गया कि nobody is concern with the political condition of India. और ऑन द अदर हैंड क्या हुआ? ऑन द अदर हैंड यही हुआ ना कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने अच्छा खासा एक्सप्लॉइट कर लिया। किन को? लखनऊ को, इंडिया को। उन्होंने लखनऊ को बाद में अपना क्या कर लिया, उन्होंने कॉलोनाइज कर लिया बाद में लखनऊ को। और यहाँ पे चेस के थ्रू यही चीज़ दिखाई गई है, सेल्फ सेंटर्डनेस दिखाया गया है, ठीक है, डिटैचमेंट दिखाई गई है, कॉवर्डनेस दिखाई गई है, cowardice of India's, cowardice of India's ruling classes, ठीक है, और उनकी जो रूलिंग क्लासेस की जो कॉवर्डनेस थी उनकी बेस पे क्या हुआ, उनकी बेस पे हम लेटर ऑन स्टोरी में देखेंगे जो अवाद है, ठीक है, जिस जगह पे हमारा वाजिद अली शाह बादशाह भी रह रहा है, रूलरशिप कर रहा है अपनी, वो भी कैप्चर्ड हो जाएगा, ब्रिटिश ऑफिशियल्स उसको कैप्चर्ड कर लेंगे। और किस तरह से करेंगे वो हम आगे स्टोरी में देखेंगे। तो एनी how मैं भी आपको बता रही थी कि मीर तो भाग गया जब उसकी वाइफ खुर्शीद उसको मारने के लिए गई थी, और उसने कहा था कि अगर तुम इतनी डिवोशन खुदा को दिखाते तुम प्रॉफिट बन चुके होते। मीर, मिर्ज़ा की वाइफ ने कहा था मिर्ज़ा को।
अब हुआ क्या, क्योंकि अब मिर्ज़ा के घर के अंदर तो खेल नहीं सकते थे, मिर्ज़ा की वाइफ को बड़ा चढ़ा गुस्सा, इसलिए मिर्ज़ा ने और मीर ने मिलकर ये डिसाइड किया क्यों ना अब जो गेम है, ये चेस है, ये मीर के घर में खेली जाए, ये बैटल मीर के घर में खेली जाए। तो इन्होंने ये बैटल मीर के घर में खेलना शुरू कर दी, यानी कि ये चेस की गेम। अब जब ये गेम मीर के घर में चेस की गेम खेल रहे थे, सेम फीलिंग्स जो खुर्शीद की थी वही फीलिंग्स नफीसा की हुई, इरिटेटेड फील किया इसने। और हस्बैंड कोई कंसर्न दिखाता नहीं था अपनी वाइफ की तरफ, they both were too much indulged in the chess playing. और इनके जो सर्वेंट्स थे वो भी गैम्बलिंग के अंदर इंडल्ज हो गए, यानी कि चेस इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट हो गया कि वहाँ पे कहा जाने लग पड़ा कि the whole kingdom would be ruined by chess. और ये इंपॉर्टेंट लाइन है, the kingdom would be ruined by chess, ये एक फोरशैडोइंग कर रही है कि हम देखेंगे चेस की वजह से सारा का सारा किंगडम जो वो तबाह हो जाएगा। फिर जब ये गेम खेले थे उस टाइम पे आ, इनके पास एक हॉर्समैन आया जिसको नवाब वाजिद अली शाह ने भेजा था, और हॉर्समैन ने कहा कि तुम्हें रॉयल पैलेस में बुलाया गया है। किसको कहा? मीर को कहा था। और ये किस लिए कहा गया था? क्योंकि इनके पास जो सोल्जर्स थे वो बहुत कम थे आर्मी के अंदर, और मीर साहब को सोल्जर की ज़रूरत थी, इसीलिए सॉरी वाजिद अली शाह साहब को सोल्जर की ज़रूरत थी, इसलिए मीर साहब को वहाँ पे बुलाया गया था। अब मीर साहब का यहाँ पे फ़र्ज़ ये बनता था, रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती थी कि वो जाते रॉयल पैलेस और जाके नवाब वाजिद अली शाह की बात सुनते, क्योंकि वो उनके लेफ़्ट हैंड थे, ठीक है, उनके सपोर्टर थे, और जो उन्होंने कहना था इनका वो बात मानना बनता था। लेकिन मीर साहब यहाँ पे परेशान हो गए कि अगर मैं चला गया तो फिर हमारी चेस हम कैसे खेलेंगे। तो इन्होंने और मिर्ज़ा साहब ने मिलके फ़ैसला किया क्यों ना हम लोग यहाँ से मूव कर जाएं, ठीक है। और मूव क्यों कर जाएं? ताकि हम लोगों को कोई भी खेल खेलने से रोक ना सके। और दूसरी तरफ क्या हो रहा था, जो लखनऊ था वहाँ पे पॉलिटिकल कंडीशन वर्स हो चुकी हुई थी, बहुत बुरी हो चुकी हुई थी। सोल्जर जो थे ईस्ट इंडिया कंपनी के वो एंटर होना शुरू हो गए थे लखनऊ के अंदर, इंडिया के अंदर, यानी नियरली बैटल होने वाली थी, जंग होने वाली थी। तो instead of taking part in the battle, battle में हिस्सा लेने के बजाय ये दोनों भाग गए। कहाँ चले गए? बैंक्स ऑफ रिवर गोमती। इन्होंने सोचा कि हम इस प्लेस पे जाके बैठते हैं, यहाँ पे डेली हम लोग हमारी चेस खेला करेंगे, कोई भी हमें डिस्टर्ब नहीं कर सकता।
तो अब इन्होंने ऐसा ही किया। नेक्स्ट टाइम से इन्होंने जल्दी जल्दी सुबह होते साथ ही अपनी ज़रूरत का जो सामान था वो लिया, अपना हुक्का, अपना पाइप लिया और लेकर चले गए बैंक्स ऑफ रिवर गोमती में, और वहाँ पे बैठ के इन्होंने अपना खेल शुरू कर लिया। और दोपहर को किसी सेलर शॉप से उन्होंने खाने के लिए अपनी खुराक ली, मील लिया और खाने के बाद दोबारा अपनी गेम शुरू कर दी। और on the other side situation और वर्स होती गई। सोल्जर्स ईस्ट इंडिया कंपनी के और ज़्यादा आते रहे लखनऊ की तरफ। बहुत से लोग जो थे अपनी फैमिलीज़ को लेकर विलेजेस की तरफ भाग गए थे लखनऊ को छोड़कर, लेकिन ये दो प्लेयर्स, इनको कोई कंसर्न नहीं था। ये दोनों बैठे खेलते ही रहे, खेलते ही रहे और ये खेलते फिर ये घर आ जाते, फिर खेलने के लिए चले जाते। एक दिन क्या हुआ, इन्होंने जब ये खेल रहे थे तो सोल्जर्स के जो आर्मी थी पूरी उनको दोबारा से देखा। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी की जो आर्मी थी इन्होंने उनको देखा। किन्होंने? मीर ने और मिर्ज़ा ने। मीर साहब कहते हैं the English army is coming, may God help us. अब यहाँ पर कॉलोनियलिज्म है कि English army is coming, may God help us. Mirza आगे से कहते हैं जी let them come, check, please attend to this. कहते हैं आने दो उनको, तुम अभी इस गेम की तरफ ध्यान दो। यानी इनको अपने मुल्क से कोई मोहब्बत ही नहीं, मुल्क में इतनी वर्स कंडीशन चल रही है और उनको खेलने की पड़ी हुई है बस। दूसरी तरफ वो आगे सोल्जर्स बड़े स्ट्रॉन्ग हो चुके हुए थे और मैंने आपको बताया था लॉर्ड डलहौसी जो जनरल गवर्नर थे उन्होंने जनरल ओट्रम को भेजा था, जो कि कहाँ भेजा? लखनऊ में। किधर भेजा? अवध को लेने के लिए, जो कि नवाब के अंडर, नवाब वाजिद अली शाह के अंडर था। और नवाब वाजिद अली शाह क्योंकि मिस रूल कर रहा था, सही से रूल ही नहीं कर पाया, अब उसके पास भेज दिया। अब किंग के पास दो ही चीज़ें थी, या तो वो लड़ता या लड़े बगैर अपना जो थ्रोन है वो उनको दे देता। ठीक है, अब क्योंकि ना तो इसके पास आर्मी थी, ना इसके पास इसने कभी जंगें लड़ी थी, ना इसने कभी पॉलिटिकल कंडीशन की तरफ ध्यान दिया था, ना इसको रूलरशिप आती थी, तो ये लड़ा नहीं क्योंकि इसके पास स्ट्रॉन्ग आर्मी ही नहीं थी और ऐसे लोग ही नहीं थे जो इस प्लेस के लिए, लखनऊ के लिए लड़ सकते। इसने सोचा अगर मैं लड़ूंगा तो जो अवध करने वाले लोग हैं वो मर जाएंगे, यानी कि ब्लड शेड होगा। तो इसने बड़े आराम से अपना जो तख्त था, अपना थ्रोन था, वो ब्रिटिश के हवाले कर दिया। तो अब क्या हुआ, अवध जो था वो ब्रिटिशर्स के हैंड के अंदर आ गया। नवाब वाजिद अली शाह साहब, नवाब वाजिद शाह साहब को जी कैप्चर्ड कर लिया गया, उनको प्रिजन बना लिया गया अपना। और क्योंकि मैंने बताया आपको ये पोइट थे, पोइट्री क्या करते थे, तो इस लॉस के ऊपर उन्होंने कुछ लाइंस लिखी, उसका ट्रांसलेशन है as we leave our beloved city of Lucknow, see what we have to go through. देखो हमें अब क्या क्या से गुजर, किस किस चीज़ों से गुजरना पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों ने हमारी जो बिलवेड सिटी है, बिलव्ड सिटी लखनऊ की, वो खो दी है।
और दूसरी तरफ ये दोनों दोस्त मिर्ज़ा और मीर, इनको यहाँ से भी कोई कंसर्न नहीं। इनको चाहिए था अपने बादशाह के पास जाते, अपने बादशाह के लिए लड़ते, क्योंकि ये बादशाह के राइट एंड लेफ्ट हैंड्स थे। इनको चाहिए था ये अपनी सिटी के लिए फाइट करते, क्योंकि सिटी के ये रूलरशिप, रूलर्स के अंडर आते थे, सिटी के भी ये लॉयल्टीज़ में से थे। अब ये दोनों बैठे यहाँ पे खेलते रहे और तीन दफ़ा कंसेक्टिवली मिर्ज़ा जो था वो अपनी गेम हार गया और इस डिफीट पे बड़ा इरिटेट फील किया, उसने रिवेंज लेना चाहा, दोनों लड़ने लग पड़े, अपना सेल्फ कंट्रोल खो बैठे। और उसके बाद जब दोनों लड़ने लग पड़े, लड़ते लड़ते दोनों ने एक दूसरे को इस चेस के ज़रिए ही, मतलब चेस खेल रहे हैं, चेस के ज़रिए गुस्सा आया इन दोनों के दरमियान में फाइट शुरू हो गई और फाइट जो थी वो आहिस्ता आहिस्ता वॉयलेंट होती गई, वॉयलेंट होती गई। एक दूसरे को बड़े डेरोगेटरी वे में बुलाने लग पड़े। मिर्ज़ा ने कहा मीर को कि अगर तुम्हारे ख़ानदान में पहले कभी किसी ने चेस खेली है ना, तो तुम्हें इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस भी पता होने चाहिए थे। तुम्हें तो चेस के रूल्स एंड रेगुलेशंस तक नहीं पता। तुम्हारे तो जो ख़ानदान वाले थे, तुम्हारे आबाओ अजदाद थे, तुम्हारे एंसेस्टर्स थे, वो सिर्फ घास काटा करते थे, तो तुम कैसे चेस खेल सकते हो? मीर साहब को भी गुस्सा आया और कहता है कि तुम मेरे ख़ानदान वालों पे क्यों जा रहे हो? इन दोनों की लड़ाई शुरू हुई, दोनों ने अपने चाकू निकाले, एक दूसरे को मार दी और दोनों की वहीं पे ही ऑन द स्पॉट डेथ हो गई। और इवन के इनकी कॉवर्डनेस का ये सूरत हाल थी। लास्ट लाइन देखें जो मैंने लिखी है, we can not even cope with our wives, so how can we cope with the company's army. ये बिल्कुल वहाँ पे था जहाँ पे ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स एंटर हुए थे ना, और यहाँ पे कहा कि ब्रिटिशर्स एंटर हो गए, इनसे जंग लड़ने की बारी है। तो यहाँ पे दोनों मिर्ज़ा साहब और मीर साहब भी कह रहे थे कि हम तो हमारी बीवियों के साथ नहीं चल सके थे, हमने कैसे जंग के साथ चलना है, हम उनको कैसे हरा पाएंगे, ठीक है। और स्टोरी के एंडिंग पे क्या हुआ, दे किल्ड ईच अदर, उन्होंने एक दूसरे को मार डाला। किसके लिए? एक चेस के पीछे, ठीक है। तो चेस ने यहाँ पे क्या कराई, बैटल करा दी और इन दोनों को मार डाला। यहाँ जहाँ पे दोनों ने एक दूसरे को मारा है वहाँ पे इन दोनों को चाहिए था ये अपने बादशाह को सपोर्ट कर दे। ये है सेल्फ सेंटर्डनेस का अंजाम, ये है कॉवर्डनेस का अंजाम, रिजल्ट ये होता है। तो स्टोरी के अंदर जो हमारे Munshi Premchand जी हैं उन्होंने यही बताया कि कैसे जब इंसान बिल्कुल ज़्यादा कट ऑफ हो जाता है अपनी कंट्री से, अपनी कंट्री का ख्याल नहीं रखता, उसको अपनी सेल्फ सेंटर्डनेस का पता होता है, सिर्फ अपनी चीज़ों का ख्याल रखता है, तो एंड पे कंट्री भी डिस्ट्रॉय हो जाती है, सिटी भी डिस्ट्रॉय हो जाती है और सिटी के लोग भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, कुछ भी नहीं बचता। दैट्स ऑल। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड राइटर का इंट्रोडक्शन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको लाजमी सुन लीजिएगा, तो आपका ये टॉपिक जो है ओवरऑल हर एस्पेक्ट से कवर हो जाएगा। Stay tuned with us, take care.